नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार हमारे हिंदु समाज में हर ब्यक्ती पूजा पाठ करता है पूजा ना भी करे तो उसके घर में एक भगवान की तस्वीर जरूर होती है जिसको वो रोज कम से कम घर से बाहर निकलने के पहले सुबह साम नमन जरूर करता है प्रनाम जरूर करता है ताकि भगवान उनके जीवन के कस्टों को दूर करे और घर में खुसियां बरे मानसिक शुकून दे आखिर हम भगवान के पास आते क्यों हैं? मांसिक सांती के लिए जहाए घर हो या बाहर आप जहां रोज एक ही समय पर नियाद समय पर प्राथना करना सुरू कर देते हैं वहीं पर निगेटिव इनर्जी भाग जाती है पॉजिटिव इनर्जी आ जाती है और आप अपने घर में पूजा पाट तो करते ही होंगे भगवान के लिए अस्थान जरूर बनाया जाता है लेकिन कई बार आपके द्वारा की जा रहे ही पूजा का फल आपको मिलता ही नहीं तो आखिर आपकी पूजा करने में कमी है या कहीं कोई ऐसा वास्तु दोस्त है जो आपकी पूजा को स्विकार होने ही नहीं दे रहा त गर में बने मंदिर है चाहे वो आप कहीं भीुजा करें इस इस मंदिर नियुजा Хम hier में करें वास्तू की बात करें गर के यसान कोन को यांई तर पूरभ दिशा की अर्कर तो यह सरवोत्तम माना जाता है अगर घर में बना जो आपका मंदिर है वास्तू के बिपरीत हो मंदिर नहीं भी है आप कहीं भी पूजा करते हैं तो अगर आप वो सही जगह नहीं है तो मन भी आपका पूजा में नहीं लगेगा और इसका लाप भी नहीं मिलेगा अब ऐसे में कुछ वास्तु टिप्स जो आपके पूजा करते हैं जब भगवान को तो आपकी पूजा जल्दी स्विकार होगी इसके लिए सबसे पहली बात तो एक भगवान की मुर्ती एक ही रखे दो ना रखे दूसरी भगवान गनेश की तीन परतिमा तीन मुर्ती पूरे घर में नहीं होना चाहिए डो बस बहुत है एक आप अपने घर में मुर्ती रख सकते हैं जहां पुरानी हो गई है ऐसे तस्वीर की मूर्ति की पुजा ना करें वरना नकात्मक्ताब बढ़ेगी और देपता भी नाराज होंगे घर के जो मंदीर है जो पुजा स्थान है हमेशा उतर पुरब दिशाव में ही बनाएं डख्षिन या दक्षिन पस्षिन असूब दिशा होता है इस दिसा में पूजा पाट आप नहीं कर सकते नहीं तो आप को उतनेफिल नहीं मिलेंगे और घर के मंदीर में दो संख मत रखि तो घर के मंदीर में दो संख एक साथ नहीं रखना है वास्तु के अनुसार मंदीर जहां पर आप भगवान की पूजा करते हैं आसपास सोचाले मदवन बाइगे और दूसरा बहुत ज्यादा बड़ी-बड़ी मुर्तियां भी घर में नहीं रखनी चाहिए पूजा अस्थान पर अगर आप सिविलिंग रखते हैं तो अंगुठे से छोटा रखें और पारत सिविलिंग रख लें तो आपकी पूजा भी जल्दी स्विकार होगी देवी देपताओं की हमेशा सौप्ट मुद्रा सौम में मुद्रा में मुस्कराती भी तस्वीर लगाईए अब यह नह होगा उग्र देवी देपताओं की मूर्ती स्वरू बाली तस्वीरें मत रखिएगा वरना जीवन में मुस्किलें बढ़ जाएगी और हनमान जी की जरूरत से ज्यादा बड़ा मुर्ती नहीं रखें और जब हनमान जी की आप मुर्ती घर में रखते हैं तो प्रयास यह कर मन अगर एक आग्र न हो रहा हो तो धन शमल्पत्ती का नुकसान होने लगता है भूणकर भी आप अपने श्टोर रूम में पूजा का स्थान मत बनाए और ना ही बेडरूम में आप पूजा करें तो आप भूल कर भी पूजा की अलमारी अस्थान पर भी ना रखे जहां पर कबाड है इन चीजों से आपको बशना चाहिए अब जैसे कि आप घर में रोज मंदिरों में फूल चलाते होंगे तो भगवान की पूजा के फूल आप यह नहीं की बासी पड़े वे हैं घर के कोने में रखे वे यह सही नहीं है आप उनको हटाईए कोशिस करें कि साम के समय ही हटा दे क्योंकि जो सुखावा पुस्प है वो परेसानी को दरिता को गरीबी को अकाल मिर्तियू मंगल दोस जैसी समस्याएं पैदा करता है इसलिए उनको तुरंत हटाईए पुजा घर में मुर्तियों को लेके यह भी नियम है कि ग्रहसत लोगों को बड़ी मुर्तिया मंदिर में अपने घर में नहीं रखना चाहिए और पुजा घर में भूल कर भी अपने पितर देवों की तस्वीर मत लगाईएगा सास्तों में इसे भी अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि पुर्वजों की तस्वीरे मंदिर में लगाने से सही नहीं होता आप अपने घर के दक्षनी दिवार पर लगाईए ताकि पितर परसंद नहों लेकिन मंदिर में मत रखिएगा तो मंदिर में रसोई घर भी मत बनाईए क्योंकि वास्तु के अनुसार भी ठीक नहीं है ये और संख को भगवान विश्णु का परतीक माना जाता है इसलिए हमेशा इसको बदलिये मत बलकि संख को आप रोज बजाईए सुभा तीन बार साम में तीन बार अगर आप लड़ू गोपाल की पूजा करते हैं तो उनकी सेवा कीजिए उनको रोज ससनान करवाईए बस्त्र बदलिये और कम से कम परती दिन उनको तीन प्रहर में कम से कम भोग और प्रसाथ जरूब उनको अरपित कीजिए अगर लड़ू को गोपाल को लेकर आप कहीं जा रहे हैं तो आप लेकर जाईए उनको घर में बंद करके मत जाईएगा क्योंकि उन्हें बिना भोजन कराए आप खा भी नहीं सकते इसलिए जो बेक्ती नियम करते हैं उनके घर में देके जाईए अब जैसे cooling रखेगा तो skipping Samantha Island Viutek मैं अंगुठे से छोटा ही ऐगरमन नुकिली चीजे से मत रखेगा धार धारदार चीजे मधर रहें नहीं तो आपके पूजा पूरा फल भी आपको नहीं मिलेगा मन आपको नहीं और अंत में जब आप पूजा करते हैं तो एक निश्चित समय पर रोज किया करें तब आपकी प्राथना जल्दी स्विकार होती है मोर पंख अपने पूजा स्थान पर जरूर रखिए माना जाता है मोर पंख रखने से घर में सकात मकता आती है और भगवान स्रीकृष्ण को मोर पंख बहुत प्री है तो आप भगवान स्रीकृष्ण के माथे पर सजा कर रखें मोर पंख रखने से घर में कीडे मुकवरे बेगरे भी नहीं आते गंगाजल, हिंदू धर्म में गंगाजल को बहुत पवीतर माना जाता है और हर घर में पुझा स्थान पर गंगाजल भी होता है तो मंदिर में गंगाजल रखने से मालक्ष्मी की विसेश क्रिपा होती है लेकिन जब भी आप गंगा जल रखे तो चांदी या पीतल के बरतन में रखें घर में सुकसांती बनी रहती है संख तो आपको रखना ही है और संख से आप जल भी भगवान स्रीहरी को अरपित कर सकते हैं साली गराम भगवान को अपने पुजा स्थान पर मत रखें बलकि साली गराम भगवान को आप अपने तुलसी जी के अस्थान पर रखें क्यूंकि साली गराम भगवान हमेशा घर से बाहर रहते हैं तुलसी जी के पास जीवन में आर्थिक समस्या नहीं आती जिस घर में सालिगराम भगवान होते है तो गंगा जल के साथ गोमुत्र भी है जो बहुत पवित्र होता है और जिस घर में गोमुत्र रखा होता है देवी देपताओं का आसिरवाद भी बरसता है आपकी जानकारी के लिए एक छोटी सी बात प्लीज ध्यान रखेगा जब भी आप सुबह के समय दियाज बाती करते हैं सुबह जब आप दीपक जलाते हैं तो उसमें एक लॉंग जरू डालिए आपके जीवन में ऐसी कोई भी अतुरी इक्षा नहीं रहेगी कि जिसवें आप पूरी करना चाहते हैं और वो पूरी ना हो क्योंकि लॉंग जब आप डालते हैं तो मनो कामना पूर्ण हो जाती है अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए सेर कीजिए और कमेंट में हर हर महादेब जरूर लिखेगा ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट granddhrmasanmak.com गूगल सच करके आ सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको description में मिल जाएगा धन्यबाद हम फिर मिलेंगे